तमिलनाडु से होते हुए Congress की Bharat Jodo Yatra केरल पहुंच चुकी है। रविवार को केरल के तिरुवनंतपुरम के परसाला इलाके में इस यात्रा का जोरदार स्वागत किया गया। इसी के साथ यात्रा के 19 दिवसीय केरल चरण की शुरुआत भी हो गई। ये यात्रा अगले 19 दिनों तक राज्य के कई हिस्सों से होते हुए 30 सितंबर को कर्नाटक पहुंचेगी। केरल प्रदेश Congress समिति के अध्यक्ष और सांसद के सुधाकरन, राज्य विधानसभा में विपक्ष के नेता बीडी सतीशन और अखिल भारतीय Congress समिति के महासचिव तारिक अनवर और पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं ने राहुल गांधी का औपचारिक रूप से स्वागत किया, जिसके बाद केरल में ये यात्रा आरंभ हो गई। राहुल गांधी का स्वागत करने वाले पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं में Congress सांसद के सी वेणुगोपाल और शशि थरूर के साथ ही केरल के पूर्व मुख्यमंत्री ओमान चांडी और रमेश चेन्निथला शामिल रहे। पूर्व Congress अध्यक्ष का स्वागत करने के लिए समर्थकों की भारी भीड़ उमड़ी। वरिष्ठ Congress नेता और इस यात्रा के राष्ट्रीय संयोजक दिग्विजय सिंह ने ट्वीट किया कि हमारी Bharat Jodo Yatra केरल में है। भारत की विविधता इतनी स्पष्ट है। कल हमने तमिल भाषी तमिलनाडु से मलयालम भाषी केरल में प्रवेश किया। वणक्कम से नमस्कारम तक Bharat Jodo Yatra तमिलनाडु सीमा के करीब पारसाला से केरल में प्रवेश करने के बाद Congress के पूर्व अध्यक्ष 19 दिनों में मलप्पुरम में नीलांबुर के 450 किलोमीटर लंबी यात्रा करेंगे। ये यात्रा 14 सितंबर को कोल्लम जिले में प्रवेश करेगी और 17 सितंबर को अलपुंझा पहुंचेगी। इसके बाद 21 और 22 सितंबर को एर्नाकुलम जिले से गुजरेगी और 23 सितंबर को त्रिशूर पहुंचेगी। Congress की यात्रा 26 और 27 सितंबर को पलक्कड़ से गुजरेगी और 28 सितंबर को मलप्पुरम पहुंचेगी। बता दें कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक की इस यात्रा में Congress नेता 3570 किलोमीटर की दूरी तय करेंगे। पार्टी ने राहुल समेत 119 नेताओं को भारत यात्री नाम दिया है, जो कन्याकुमारी से पद यात्रा करते हुए कश्मीर तक जाएगी। 19 सितंबर को प्रियंका गांधी के भी Bharat Jodo Yatra में शामिल होने की संभावना है। Bureau report, janbhawanatimes.